अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, किसको सेना में जाना है, किसको पुलिस सेवा में जाना है, किसको व्यापार से लाभ मिलेगा, राजनीतिक लाभ किसको मिलेगा, सारी बात बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना। आइए शुरुआत करते हैं mesh राशि से। जो mesh राशि के जातक हैं, आज आपको राजनीतिक लाभ मिलते हुए दिख रहा है। राजनीति के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। आपके लिए राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं आपकी आज बड़ी जो महत्वपूर्ण होगी, वह महत्वपूर्ण पद प्राप्त होने का योग बन रहा है। धन लाभ का योग बन रहा है। उच्च पद प्राप्ति की संभावना बन रही है। नेम फेम मिलेगा, सम्मान मिलेगा, कृषि योग भूमि खरीद सकते हैं। संतान का सुख मिलेगा, परिस्थितियां अनुकूल होगी, पत्नी का सुख मिलेगा और व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी। शिक्षा के क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी, माता पिता का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कुछ पुराने मित्र पुराने मिलेंगे जिनके नाते आपका हेल्थ वेल्थ ठीक रहेगा, आपको आज काफ़ी आनंददायक रहेगा और रुका हुआ धन मिलने से आपकी माली हालत अच्छी होगी। सावधानी क्या बरतनी है, समय बड़ा कीमती है तो समय का सदुपयोग करें। उपाय क्या करना है, बंदरों को केला खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए उत्तम है। भाग्य अनुकूल लिए हुए चल रहा है। भाग्य की अनुकूलता से आपके सारे कार्य संपन्न होंगे। प्रत्येक क्षेत्र में सफलता मिलते हुए दिख रही है। आज आपकी जो भी प्लानिंग है सोच समझ करके करने की आवश्यकता है, क्योंकि समय बहुत कीमती है, उसका महत्व समझें और समय का सदुपयोग करना आपके लिए अच्छा रहेगा। नए लोगों से नए व्यापार सोच समझ करके करें, नहीं तो उसमें नुकसान हो सकता है। घर बनाने का प्रबल योग बन रहा है, वाहन सुख मिलते हुए दिख रहा है, परिस्थिति अनुकूल है, भाइयों का सुख मिलेगा, पत्नी का सुख मिलेगा, कुछ महिला मित्र होंगी जिनका सहयोग मिलेगा, उच्च अधिकारियों के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। अचानक देश विदेश की यात्रा का भी योग बन रहा है, परिस्थिति अनुकूल है, राजनीतिक आपकी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होते हुए दिख रही है। सावधानी क्या बरतने, दूसरों की बातों में नहीं आना है। आज आपको उपाय क्या करना है, गाय को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि की जातक हैं, आज आपको आर्थिक लाभ अनेक अनेक क्षेत्र से मिलेगा और आर्थिक के स्रोत अन्य स्रोत से भी प्राप्त होगा। अनेक स्रोत से धन की स्थिति अच्छी होगी। धनागम का योग बन रहा है, प्रगति के ढेर सारे अवसर प्राप्त होंगे। आप अपनी कीमती सलाह से धन अर्जित करेंगे। एक्स्ट्रा करिकुलर से धन आएगा, लालित्य कला से धन आएगा। लालित्य कला के क्षेत्र में आपका काफी यश मिलेगा, प्रतिष्ठा मिलेगा, राजनीतिक लाभ मिलेगा। फिल्में बना सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं, किताब लिख सकते हैं। आपके जीवन संगिनी का सहयोग मिलेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होते हुए दिख रहा है, परिस्थितियां अनुकूल है। अचानक प्रबल यात्रा का योग बन रहा है।
संतान सुख का योग बन रहा है और यात्रा से थोड़ा मन उद्विग्न हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी, स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। उपाय क्या करना है, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि की जातक हैं, आज आपकी जो भी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होगी, सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है, प्रगति का प्रबल योग बन रहा है, परिस्थितियां अनुकूल है। अपने मन पर नियंत्रण रखें क्योंकि मन आपका बड़ा चंचल है, एकाग्रता नहीं बन पाते। तो एकाग्र होकर अपने कार्य में ध्यान दें, टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करना आपके लिए हितप्रद रहेगा। बहुत सारे कार्यों में सफलता मिलेगी, लेकिन जो भी आपकी विघ्न बाधाएं हैं, परेशानियां हैं, दूर होंगी। सफलता हर क्षेत्र में मिलेगा। आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। पत्नी की स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा। पत्नी और माता के संबंधों में सुधार होगा। घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीदने का प्रबल योग बन रहा है। संततियों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। अचानक देश विदेश की यात्रा का भी योग बन रहा है। राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं आपकी आज पूर्ण होते हुए दिख रही है। सावधानी क्या बरतनी है, तनाव नहीं लेना है, तनाव लेने से बचें। उपाय क्या करना है, ओम नमः शिवाय, भगवान शिव की आराधना करें, इस मंत्र का जप करें और चंद्रमा को अर्घ दें ताकि आपकी मन की चंचलता कम हो, एकाग्रता बढ़े। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आलस्य का परित्याग करके अपने कर्म क्षेत्र में लग जाइए। प्रयासरत कार्यों में अपार सफलता मिलते हुए दिख रही है। रोजी रोजगार के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलने का योग बन रहा है। नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। नए कार्यों की शुरुआत से धन की स्थिति अच्छी होगी। आय से ज़्यादा व्यय होने का युग चल रहा है, जिससे मानसिक तनाव रहेगा, परेशानियां आपकी दूर होंगी, षड्यंत्रकारी विफल होंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे, शेयर ट्रेडिंग से धन मिलेगा, आप कीमती सलाह से धन अर्जित करेंगे, ललित कला के क्षेत्र से धनागम का योग बन रहा है। आज आपके विरोधी सक्रिय होंगे, गुप्त शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी होगी। सावधानी क्या बरतनी है, सकारात्मक सोच बनाए रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, गरीबों को भोजन कराना आपके लिए अच्छा रहेगा और उनको वस्त्र दान जरूर करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको नए कार्य करने का अवसर मिलेगा। सफलता आपकी राह देख रही है और सफलता प्राप्त होने से मन काफी खुश रहेगा। व्यापार से लाभ का योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी। पिता का सहयोग मिलेगा। आलस्य का परित्याग करें, अपने कर्म क्षेत्र में लग जाइए। पिता से धन लाभ होते हुए दिख रहा है। संततियों का सुख मिलेगा। संतान की प्रगति से मन प्रफुल्लित रहेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से धन मिलने की संभावना बन रही है। जो शेयर ट्रेडिंग में अगर आप पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। राजनीतिक लाभ मिलेगा। किसी बड़े व्यक्ति के सहयोग से आप काफ़ी आगे बढ़ेंगे। सरकार से भी लाभ मिलेगा। आयात निर्यात से धन अर्जित करेंगे और किसी उच्च पद प्राप्ति का भी योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, कर्ज लेने से बचें। उपाय क्या करना, अपनी बहन को हरे रंग का वस्त्र गिफ्ट करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है पीच कलर, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण।
बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आप बहुत सेंसिटिव है, छोटी छोटी बातें आपको खराब लगती है, तो अपने को थोड़ा बैलेंस हो करने की ज़रूरत है। समस समस्याओं का समाधान होगा। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा और चौतरफा धन लाभ का योग बन रहा है। सोशल वर्क में मन लगेगा, नए वाहन खरीद सकते हैं। पदोन्नत का योग बन रहा है, परिस्थिति अनुकूल है, कृषि योग भूमि खरीद सकते हैं। अचानक देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, यात्रा से धन लाभ होगा, लेकिन मन उद्विग्न रहेगा। परिस्थिति अनुकूल है, माता पिता के लिए, उनके सेहत के लिए बहुत अच्छा। अगर घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उनके सेहत में सुधार होगा। सावधानी क्या बरतने, भावुकता में बह के कोई निर्णय न लें। उपाय क्या करना, चंद्रमा को अर्घ देना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपका समय बहुत अच्छा है। अपनी योजनाओं से क्रियान्वित करें और योजनाओं से लाभ मिलने का योग बन रहा है। आपके सभी कार्य संपन्न होंगे, रुका हुआ कार्य होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, नई नौकरी मिलने का भी योग बन रहा है। धन लाभ की स्थिति अच्छी होगी, दुर्घटना इत्यादि से बचेंगे और कोई भी रोग और शत्रु होगा परास्त होगा। षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे और आज आपका जो भी विजन है, आइडिया है, अच्छा होगा। भाग्य से सारे कार्य संपन्न होंगे। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार का योग बन रहा है। परिस्थिति अनुकूल है। बच्चे बड़ा अच्छा करेंगे, उनकी टेरिटरी में दखलंदाजी न करें, उनके उनको बूस्टअप करें, समय समय पर उनकी मदद करें। पत्नी का हेल्थ वेल्थ में सुधार होगा, माता जी का सुख मिलेगा। अगर कहीं कोई घर में बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। सावधानी क्या बरतनी है, आप अपनी क्षमता को पहचानें। उपाय क्या करना है, काला चना मंदिर में दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपकी परेशानियां दूर होंगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे, हिडन शत्रुओं की संख्या में वृद्धि होगी, आत्मबल में प्रगति होगी। विवादों से बचने की जरूरत है, किसी भी कंट्रोवर्सी में न पड़े। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। लेखन कार्य से धन मिलेगा, शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी मिल सकती है, आध्यात्मिक विकास होगा और पांडित्य कर्म में रुचि बढ़ेगी। प्रवचन वगैरह कर सकते हैं, मंदिर इत्यादि का बनाने का योग बन रहा है। राजनीतिक लाभ मिलेगा, कीमती सलाह से धन अर्जित करेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, असहाय की मदद करें और उनको वस्त्र गिफ्ट करें। और आज क्या करें कि पीले रंग का कोई भी रंग का वस्त्र दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पिंक और लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन काफी अच्छा है। आपको क्या करना है कि बहुत केयरफुल रहना है, गुस्सा नहीं करना है, एग्रेशन में नहीं रहना है। उतावलेपन में कोई भी कार्य करने से परहेज करिए, नहीं तो नुकसान हो सकता है। अंतरात्मा की आवाज़ को सुने, उसके दिशा निर्देशन में कार्य करना आपके लिए बेहतर होगा। अपने मन को जितना शांत चित्त रखेंगे उतना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। पदोन्नत का योग बन रहा है, परिस्थितियां अनुकूल है, लेखन कार्य में अभिरुचि बढ़ेगी। अपनों से थोड़ा सा विवाद हो सकता है, खासतौर से वैचारिक मतभेद होने की संभावना बन रही है।
अत्यधिक खर्च से मन उद्विग्न हो सकता है, तो खर्च पर नियंत्रण करें। दूर देश की यात्रा होगी, गाड़ी खरीद सकते हैं, घर बनवा सकते हैं, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस वगैरह पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। इंडस्ट्री इत्यादि लगाने का अवसर मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुरुजन की सलाह लेकर के नया कार्य करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना, पीपल के पेड़ पर जल अर्पित करना आपके लिए श्रेष्ठकर रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक है, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। संतान की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा, इनकम का जरिया बढ़ेगा, आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, आपको धन लाभ होते हुए दिख रहा है। आपकी जी, जो जीवन संगिनी होगी उनका भरपूर सहयोग मिलेगा, मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। आज आपको व्यापार में बढ़ोतरी हो रही है और रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा, इंडस्ट्री लगाएंगे, माइंस से धन लाभ मिलेगा। कुछ नया व्यापार करना चाहते हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। होटल इत्यादि के व्यापार से भी धन लाभ होगा और ईंट भट्टे का भी व्यापार कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। कोई अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना चाहते हैं तो आज का दिन आपकी शुरुआत कर सकते हैं, उसके लिए बहुत अच्छा दिन है। सावधानी क्या बरतनी है, दूसरों के कार्य क्षेत्र में दखलंदाजी न करें। उपाय क्या करना है, चिड़ियों को बाजरा खिलावें, जरूरतमंद को वस्त्र दें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है स्लेटी कलर, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपकी संततियों की प्रगति के लिए आज का दिन चल रहा है। संतान की प्रगति होगी। आज आपका मनोबल बढ़ाना होगा संतान के, और अपना भी मनोबल अच्छा रखना होगा। ये आपके लिए करना श्रेष्ठकर रहेगा। संतान को उत्साहित करें, किसी का विशेष विरोध न करें, क्योंकि विरोध करने से आपके विरोधी बहुत बढ़ेंगे, इसलिए आप तटस्थ भूमिका में रहता अच्छा रहेगा। आज आपके विरोधी सक्रिय हो सकते हैं, गुप्त शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है, तो गुप्त शत्रु से सावधान रहें। परिश्रम से धन लाभ होगा, कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, नए तरह के कार्य कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन अच्छा है। माता जी के स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें और पिता का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, पत्नी के स्वास्थ्य ठीक रहेगा, पत्नी को सरकारी नौकरी उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस वगैरह पूंजी निवेश करते हैं तो थोड़ा सावधान हो जाइए, अभी इन्वेस्ट करने से बचें। शिक्षा के क्षेत्र से लाभ मिलेगा, माता का सुख मिलेगा, सावधानी क्या व्रत नहीं है। आज आपको क्या करना है कि अपने दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लें। उपाय क्या करना है, ओम श्री गुरुवे नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है केसरिया और लक मीटर है आपका आठ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, खूब आगे बढ़िए, प्रगति करिए, आपका चतुर्थिक विकास हो, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा प्राप्त हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday.
आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है दो, तो खास तौर से दो, ग्यारह, बीस और उनतीस तिथि के जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है दो। दो नंबर बड़ा महत्वपूर्ण होता है। यह वर्ष आपके लिए सुख समृद्धि ऐश्वर्य के लिए जाना जाएगा। घर खरीदेंगे, गाड़ी खरीदेंगे, घर में नया मेहमान आएगा, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में बढ़ोतरी होगी, नए प्रकार के कार्य होंगे, सरकारी उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है, एकेडमिक करियर आपका अच्छा होगा। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए स्वर्णिम है। चतुर्दिक विकास से मन प्रसन्न रहेगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे, अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा, राजनीतिक लाभ मिलेगी। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड आपके लिए स्वर्णिम है। उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, घर में नया मेहमान और माली हालत अच्छी होगी, पत्नी के स्वास्थ्य में सुधार होगा। देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण करिए, अपनी गोपनीयता बरतिए और उतावलेपन में कोई कार्य मत करिए। और आज आपको उपाय क्या करना है, भगवान शिव की आराधना करिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें, भगवान शिव को की आराधना करिए, उनको बेलपत्र अर्पित करिए और दूध से बनी मिठाई दान करना आपके लिए हितप्रद रहेगा। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, हैप्पी बर्थडे। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। आज दिन है सोमवार। सोमवार दिन खासतौर से देवाधिदेव महादेव को समर्पित है। आज के दिन अगर उनकी पूजा अर्चना की जाती है तो भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसती है और भक्तों से बहुत शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता हैं देवाधिदेव महादेव, इनको कहते हैं भोले भंडारी हैं। आज के दिन भगवान शिव की पूजा और उससे जुड़े कुछ खास उपाय है, अगर करते हैं तो बेहद कारगर माना जाता है। पुराणों के अनुसार शिवलिंग पर कुछ खास चीज़ें अर्पित करते हैं तो इससे भगवान शिव अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं और जीवन में आने वाली सभी विघ्न बाधाएं दूर करते हैं। अगर आप अपने जीवन में धन से संबंधित या किसी अन्य परेशानी का सामना कर रहे हैं तो क्या करें कि आज आपको कुछ उपाय बताते हैं, उसको जरूर करना चाहिए। तो सोमवार के दिन कुछ विशेष उपाय जरूर करें और आइए बताते हैं कि उपाय क्या है। सोमवार के दिन क्या करें कि भगवान भोलेनाथ को कैसे प्रसन्न करें, इसके लिए बहुत छोटे छोटे उपाय अगर आप करते हैं तो भगवान भोलेनाथ अति प्रसन्न होते हैं। आपको क्या करना है कि सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को शिवलिंग पर पंचामृत से स्नान कराइए, इससे भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। इसके बाद क्या करें कि इस पर चंदन और भभूत लगाएं। फिर शिवलिंग पर क्या करें कि बेलपत्र, धतूरा, भांग, आक, शमीपत्र अर्पित करें। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपके घर में सुख समृद्धि ऐश्वर्य में बढ़ोतरी होगी।
यदि व्यक्ति रोग और शोक से परेशान है तो आप ओम हरोम जुम सह इस मंत्र का एक माला तीन माला जप करें, आप देखेंगे कि आपका हेल्थ और वेल्थ ठीक रहेगा। सोमवार के दिन रुद्राभिषेक करना बेहद उत्तम माना जाता है और अलग-अलग कामना के लिए भगवान शिव का अलग-अलग चीज़ों से रुद्राभिषेक किया जाता है, उससे अलग-अलग अभिष्ट की प्राप्ति होती है। जिस चीज़ से आप रुद्राभिषेक करते हैं वो अलग-अलग अभिषेक से करने से आपको काफ़ी लाभ मिलता है। कहते हैं कि अभिषेक करने से संतान सुख मिलता है, वहीं गंगा जल से अभिषेक करने पर दुखों और पापों से मुक्ति मिलती है और आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। तो और सोमवार के दिन खास तौर से शिवलिंग पर गन्ने के रस से अगर अभिषेक करते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि ऐश्वर्य प्राप्त होता है और भोलेनाथ शीघ्र प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। तो आज मैंने आपको छोटे-छोटे उपाय बताए, अगर ये उपाय आप करते हैं तो आपके लिए अति शुभ रहेगा और इस तरीके से आप भगवान भोलेनाथ की आराधना करके आप भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं और आपका दिन अच्छा रहेगा। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।